सार्थक करो साधन ये महागीत रविंद्रनाथ ठाकूर्न लिखा और हमारे देश इमेजिन्या के लिए राश्ट्रगीत की तरह है इसमें सब्द साधन का अर्थ क्या है आंखों पे लगी ये पट्टियां हमारे सुख का परम साधन है न्याई की देवी ने आंखों पे पट्टि क्यों लगाई है ये एक प्रतीक है आंखों का उप्योग उपद्रव के सिवा कुछ नहीं देता कुछ नहीं और हमारा देश इमेजिन्या पूरी दुनिया में सबसे सांती मैं है हमारा अंदत्व स्वाइचिक है मुझे खुशी है के मेरे पास बोद लेने के लिए बहुत से रोग आते है कल मैंने कर्नल रावल को निक्षा दी और मेरा निवेदन है उनको सुना जाए तो मित्रो आज हमारे देश इमेजिन्या को आजाद हुए सो साल पूरे हो रहे है और हमारी इस अंधत्व की दिक्षा को असी साल पूरे हो रहे है इस प्रसंग को यादगार बनाने के लिए इमेजिनिया के चुने हुए पाइग्यानिक, लेखक, विचारब सब को निमंद्रित किया है मित्रो हमें सुचना मिली है कि हमारे मुख्या दीधी गर से निकल चुके है तब तब मैं निवेदन करता हूँ कि उपाद्यक्स मुखदय हमें संबोधित करे मित्रो आज की इस सभा में आपका स्वागत है जैसा कि अंदर्शी तेमिल प्रेजेना कहा कंडल रावल को अशार्शक्षु पार्टी में शांगिल कर लिया गया है मैं उनसे निवेदन करता हूँ वो अपनी बात रखे आए करने साथ प्रोफेसर ये क्या है आख होते वे भी अपने की तरह चलना ये लोग इमेजिका के वेश्ट ब्रेन है अधरणी मित्रोफ मेरे पिताजे ने फोच से रिटायर होकर तीन महिने में अंधत्व की दिक्सा ले ले थी क्योंकि तक कालिन प्रधान मंत्री ने हमारी जिती हुई जमीन दूस्मन को वापिस कर दी कल मैं टीवी देख रहा था हमारे युआ ने प्रधान मंत्री का ओरिनन्स हाड के फेक दिया अब देखने को क्या बचा इसली मित्रोफ स्वामी तीमीर प्रियेचे मैंने भी कल अंधत्व की दिक्सा ले कर्णाल साब आपने टीवी में पिस देखा और अंधत्व की दिक्सा ले यह तो निराश्य की बात है जबकि अंधत्व तो अपने आप एक भलसपा है आप ही आप नहीं है बचाईए यह अंधत्व बेड़ चाल है बेड़ चाल यह कौन बोला कि हमारा अंधत्व बेड़ चालते मैं एक पत्र का हूँ आपके देश पर आपके समाज पर आपके डेमोक्रेसिव पर उस तक लिखने के लिए आए मुझे बताईए हन्याई का विरोध करने के स्तान पर इस तरह लट्व की दिक्सा क्या यह कायरता नहीं है तुम जिसे कायरता कहते हो जिसे बेड़ चालते यह तुमारी ना समझीए हम आख के उपयों को ठीक नहीं समझते क्योंकि तुम आख खलो गए तो दिखेगा दिखेगा तो विचारा है लिए मैं कह रहा था बाचीत होगी तो मतांतर होगा और मतांतर के बाद क्या होगा ब किसे ने सविदान भार दिया शांतरो विरोत करो ही मत गंदू आप हमारे देश में मेहमान हैं बढ़ना हम ऐसी बात करने वाले को अंगुटा चूसने के सजा देते हैं कलतना कीजिए जिसने पट्टी बांदी है उसकी बहु बेटी पर बलात कर हो जाए तो हिम्मत रखो इतने सारे लोगों में कोई एक तो हो इन आशू को कोई तो समझे सुना इस इसक्रों को आपने एक बार पट्टी उधा के देखतो लो चोप रहना और ना घर जला दूंगा अरे सुनो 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 ये तो आनंद के आशू है अंड्रेट परसंट है हे प्रभू ये डेमोक्रेसी है हमारे अध्यक्स आ चुके है रुपाफर के सब खड़े हो जाईए मित्रों लीजिये हमारे अध्यक्स मौद है मान्ये सिरी अहम सथ पटेल पधार चुके है इनके बारे में आपको बता दू इनका पारिवारिक नाम अर्यत पटेल है लेकिन दुनिया इनको अहम सथ पटेल कहती है क्योंकि ये जो कहते है राध पुरुशों को अच्छा लगता है मित्रों बोलिए अहम सथ पटेल जिन्दाबार जिन्दाबार अब मैं बिंति करता हूँ सेट सुन्य प्रकास जी से के वो स्टेज पर आए और अहम सथ जी का स्वागत करे मित्रो अब मैं निवेदन करता हूँ कि एहम सब पटेल जी हमारा मालतशन करेगा आप सब अपने अपनी आखों की पटिया थे कर ले क्योंकि विकार विचार दिमाग में ना आए मित्रो आज मैं आप से कुछ मांगने आया हूँ आप तो जानते हैं कि मेरी इस आख का ओपरेशन डॉक्टर सुगांधी ने तेन साल पहले किया था अब मेरी इस आख में भी प्रॉब्लम है तो मैं अस्वताल पहुँचा पता चला अब डॉक्टर सुगांधी तो है नहीं लेकिन उनकी पोती है तो आप देखिए पोती और दादी में कोई अंतर नहीं वही बाल, वही आखे, वही रंग, वही रूब, वही उचाई अरे नाक भी वही कुपठ वही है तो मैंने उनसे कहा जब तुझे इश्वर ने दादी जैसा ही बनाया है तो मेरे ओप्रेशन कर दे हंगरेद्परसंट येस येस तो उसे कहा, नहीं, मैं वकिल हूँ, मैं उप्रेशन नहीं कर सकती, अब बताओ, ये भी कोई बात हुई, मैंने उश्यक कहा, कि उप्रेशन कर, देश की भलाई होगी, और देश की भलाई से कोई बड़ा काम है, नहीं, रही कानून के बाद, तो हम बता देंगे, आज ही बता देंगे, कोईशन तो करना ही होगा, मैंने कुछ गलत कहा, मुझे मालूम था, कि आप मुझे समर्थन देंगे, तो चलिए मेरे साथ, पहले हम जजसाथ के बंगले पर जाएंगे, वहाँ मेमो देंगे, और मैं वहाँ नारा दूँगा, कि पोति कोईशन करने दो, करने दो, पोति कोईशन, पर्भी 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 कोईश को डॉक्टर रोना देंगे यही लोग तंत्र है यही तो लोग तंत्र है तो चलिए बाहर मेरी बस में बैठ चाहिए आइस्क्रीम लेजिए मैं आ रहा हूँ सार्थक करो साधन जार फ्लो गणियों सुप्रेम कौर्ट में जाओ तो पोट के उपर पहन लेना पाधिक्स जी जब बात आएगी ना तो दिख्दी राजा और कम्पित शिंपल साफ का आपरेशन होगा समझ रहे हो ना यही लोग तंत्र है यही डेमोक्रेजी है बिल्कुर अगर अगर आप इसे हिंदी में लोग तंत्र कहते हैं तो मैं इसे लोग तंत्र कहता हूँ दुआनी की दुनिया हक ले नजारा अरे छोड़िये देखना क्या यह पर रुपली का रब है मगर बे सहारा